हाय बच्चों तो इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं ICSE class ten computer applications का एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि है एरेज और एरे के अंदर यहाँ पे हम बात करने वाले हैं अबाउट सॉर्टिंग और सॉर्टिंग या सर्चिंग का भी कभी कभी इस टाइप का प्रोग्राम आता है बट यहाँ पे बेसिकली हम इस बारे में बात करने वाले हैं कि सॉर्टिंग के देखो दो टाइप्स के प्रोग्राम हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं। एक होता है टाइप वन जहाँ पे हमसे सीधे सीधे कह दिया जाता है that we have to sort an array एक एरे होता है सिंपल सा हमें उसकी सॉर्टिंग करनी होती है। तो ऐसे प्रोग्राम्स को करना काफ़ी ज़्यादा ईजी भी होता है। यहाँ पे सर्चिंग या सॉर्टिंग सिर्फ एक सिंगल एरे पे हम करते हैं। लेकिन कभी कभी टाइप टू क्वेश्चन यहाँ पे पूछा जाता है। टाइप टू क्या होता है? जहाँ पे हमारे पास कह दिया जाता है क्वेश्चन में दैट दो एरे हमें इनपुट करने हैं और एक एरे की सॉर्टिंग हमें करनी है on the basis of second array मतलब कि दो एरे यहाँ पे इनपुट होंगे। तो इसको एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं। ऐसे क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा भी गया दैट तुमसे कह देगा कि दो एरे यूजर से इनपुट कराओ। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैंने एक स्टूडेंट का एरे ले लिया है और दूसरा उनके मार्क्स का एरे ले लिया है। मतलब यहाँ पे स्टूडेंट एरे में एक एक स्टूडेंट का नाम होता जाएगा और उस स्टूडेंट के कितने मार्क्स आए हैं ये तुम्हारा मार्क्स वाले एरे में सेव होता जाएगा। तो क्वेश्चन कुछ इस तरह आ जाता है दैट अरेंज स्टूडेंट्स या student names according to their marks यानी कि क्वेश्चन कह देगा कि जिसके सबसे ज्यादा मार्क्स आए हैं उस स्टूडेंट के नाम सबसे पहले प्रिंट करो, फिर उसके बाद सेकंड सबसे ज्यादा जिसके मार्क्स आए हैं उस बच्चे का नाम और उसके मार्क्स। तो इस तरह हमें करना होता है। तो ऐसा प्रोग्राम हम कैसे करेंगे, ऐसे प्रोग्राम को करने के पीछे का लॉजिक क्या होगा, यही आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। और यहाँ पे क्वेश्चन देखो किसी भी तरह का हो सकता है। हो सकता है तुम्हें स्टूडेंट का नाम और उसके मार्क्स ऐसे दो एरे दे दिए जाएं, या फिर क्रिकेट टीम और उनके स्कोर्स के ऊपर बेस्ड इस तरह तुम्हें यहाँ पे आ जाए दैट किस कंट्री की क्रिकेट टीम है और उसके स्कोर्स कितने रहे हैं। तो इस तरह भी प्रोग्राम आ सकता है। सो इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व करने का एक कॉन्सेप्ट होता है, वो कॉन्सेप्ट क्या है और समझते हैं। जैसे मान लो यहाँ पे फॉर एग्जांपल हमारे पास में दो एरे हैं, एक स्टूडेंट का एक मार्क्स का, एंड क्वेश्चन कुछ इस तरह है दैट यहाँ पे हमें स्टूडेंट के नेम्स को अरेंज करना है कुछ इस तरह दैट जिसके सबसे ज्यादा मार्क्स हैं उस स्टूडेंट का नाम सबसे पहले आए, फिर उसके बाद सेकेंड नंबर पे जिसके मार्क्स हैं उसका नाम सेकेंड पे आए, and so on descending order में ये सॉर्ट हो जाए। तो यहाँ पे इसको डिसेंडिंग ऑर्डर में कैसे सॉर्ट करेंगे on the basis of marks. तो कैसे इसको सॉर्ट किया जाएगा, तो इसका एक रूल होता है, वो रूल समझ लो। तो कैसा भी क्वेश्चन हो जो कि इस टाइप का है, टाइप टू टाइप का है, जहां पे दो एरे हैं, एक को सॉर्ट करना है on the basis of other. तो रूल क्या है इसका, इसको समझ लो। देखो जब भी हम कोई सॉर्टिंग यहाँ पे कर रहे हैं, चाहे किसी भी एल्गोरिथम का तुम यहाँ पे यूज करो, जो तुम्हारा कंडीशन होता है इफ का, जहां पे तुम चेक करते हो दैट एक एलिमेंट दूसरे एलिमेंट या जो एडजेसेंट एलिमेंट है उससे बड़ा है कि छोटा है, तो वहां पे जो कंडीशन तुम दोगे इफ के अंदर, ये जो कंडीशन तुम दोगे that condition will be of marks, या फिर वो एरे जिसके बेसिस पे तुम्हें सॉर्टिंग करनी है। तो ये बात ध्यान रखना दैट कंडीशन तुम किसका दोगे, कंडीशन यहाँ पे उस एरे का दोगे जिसके बेसिस पे तुम्हें सॉर्टिंग करनी है। तो एरे यहाँ पे कौन सा वाला होगा, array on the basis of, जिसके बेसिस ऑफ पे तुम्हें यहाँ पे सॉर्टिंग करनी है वो वाला एरे तुम्हें यहाँ पे कंडीशन में देना होता है। और इसके बाद जब हम स्वैपिंग करते हैं इफ कंडीशन के अंदर, तो जब स्वैपिंग करेंगे तो यहाँ पे ध्यान रखना, जब हम यहाँ पे स्वैपिंग करेंगे तो एक एरे की स्वैपिंग हम करते हैं, टेम्प लेते हैं और उसके बाद आगे पीछे वाले एलिमेंट्स को स्वैप कर देते हैं। तो यहाँ पे जब हम स्वैपिंग करेंगे तो स्वैपिंग दोनों एरे की करेंगे, यानी कि स्टूडेंट की भी स्वैपिंग करेंगे और साथ में उसके मार्क्स वाले एरे की भी स्वैपिंग करेंगे। दोनों एरे की यहाँ पे एक एक करके हम स्वैपिंग कर देंगे। ये तरीका होता है यहाँ पे ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करने का। तो चलो यहाँ पे अभी हम एक क्वेश्चन देखते हैं और उस क्वेश्चन को सॉल्व करके मैं एक्सप्लेन करता हूँ कि ऐसे क्वेश्चन को प्रोग्राम में किस तरह करना है। तो यहाँ पे हमारे सामने एक क्वेश्चन है जिसका हमें प्रोग्राम बनाना है। तो यहाँ पे है write a program to accept an array consisting of names of 12 football teams. अब देखो एक एरे तुम्हारा होता है जिसमें नेम्स होते हैं। अब वो नेम किसी भी चीज़ के हो सकते हैं, मैंने तुम्हें बता दिया था। वहाँ पे स्टूडेंट के नेम्स का प्रोग्राम हो सकता है, क्रिकेट टीम का पे नेम्स हो सकते हैं, या फिर फुटबॉल टीम। बात वही है, एक तुम्हारा नेम्स का एरे होगा और जो एडजेसेंट एरे होगा, जो दूसरा एरे होगा, वो तुम्हारा उनके मार्क्स या फिर स्कोर्स या फिर रोल नंबर कुछ भी हो सकता है। ठीक है, एक एरे तुम्हारा नाम का होगा, दूसरा एरे तुम्हारा इंटीजर टाइप का, यानी कि उसके स्कोर्स का, मार्क्स का, ऐसे कुछ होता है। तो यहाँ पे देखो नेम्स ऑफ 12 फुटबॉल टीम्स, तो 12 फुटबॉल टीम्स का हमें यहाँ पे एक एरे बनाना है। तो यहाँ पे जो जो पॉइंट्स है वो हमें एक एक करके देखते चलना है। आगे क्रिएट अनदर एरे, देखो सेकंड एरे तुम्हारा जो है create another array that will accept the points. तो फर्स्ट एरे जो बनेगा वो तुम्हारा नेम का बनेगा, this is the first array of names, and यहाँ पे स्कोर नहीं पॉइंट्स की बात हो रही है, बिकॉज फुटबॉल में पॉइंट्स होते हैं कि उसने कितने गोल किए हैं। That will accept the points scored by each of these 12 teams in a certain league. तो मतलब ये, ये कोई लीग हो रही है जहाँ पे 12 फुटबॉल टीम्स हैं और हर एक ने कुछ कुछ स्कोर किया होगा, उसके पॉइंट्स होंगे। तो यहाँ पे एक एरे में फुटबॉल टीम्स के नाम होंगे और दूसरे एरे में उनके जो जो पॉइंट्स हैं वो हम इनपुट करा लेंगे बारी बारी से। Using bubble sort technique sort the array such that the names of the highest scoring team along with the points scored appears at the top. तो यहाँ पे देखो इन्होंने कहा है कि ऐसे सॉर्टिंग करो कि जो हाईएस्ट स्कोरिंग टीम है उसका नाम सबसे टॉप पे आ जाए, अपीयर्स एट द टॉप, यानी कि सबसे ज्यादा स्कोर या सबसे ज्यादा मार्क्स, ऐसे समझ लो, वो वाली टीम का नाम तुम्हें सबसे ऊपर लाना है, यानी कि सबसे ज्यादा वैल्यू वाली टीम सबसे पहले आएगी। तो ये किस टाइप की यहाँ पे सॉर्टिंग हो रही है, यहाँ पे सॉर्टिंग हमें करनी है डिसेंडिंग ऑर्डर की। सबसे ज्यादा वैल्यू वाला सबसे ऊपर आना चाहिए, सबसे पहले आना चाहिए, फिर उससे कम वाला सेकंड पे। तो डिसेंडिंग ऑर्डर में सॉर्टिंग की बात कर रहे हैं। नाउ आगे है followed by the other names depending on their points scored. अब देखो यहाँ पे कीवर्ड है that followed by other names depending on their points scored, ये कीवर्ड है यहाँ पे, ये तुम्हें यही समझा रहा है ये वाला पॉइंट दैट तुम्हें जो सॉर्टिंग करनी है वो on the basis of points करनी है, मतलब किस टीम के कितने मार्क्स हैं या कितने पॉइंट्स हैं उसके बेसिस पे तुम्हें टीम्स की सॉर्टिंग करनी है। जिसके सबसे ज्यादा पॉइंट्स उसका नाम सबसे पहले, जिसके सबसे कम पॉइंट्स उसका नाम लास्ट में। तो बात तो वही है दैट यहाँ पे इसी तरह का कुछ प्रॉब्लम है, बस यहाँ पे स्टूडेंट्स की जगह पे क्या आ गया है, टीम्स आ गई हैं।
और यहाँ पे मार्क्स की जगह पे पॉइंट्स आ गए। बस इतनी ही तो फर्क है, और क्या है, यहाँ पे इतनी हमने चेंज किया है, टीम्स के नाम और उनके पॉइंट्स, बाकी तो वही चीज़ है ना जो यहाँ पे लॉजिक मैथ में एक्सप्लेन किया था। तो यही सारा काम हम यहाँ पे करने वाले हैं। फिर इसके बाद आगे क्वेश्चन में दिया है names of the other football team is displayed in the descending order, आगे लिखा भी है descending order of the points scored by the teams. तो वही चीज़ है, तुम्हें ओवरऑल पूरे पूरे एरे को, यानी कि जो टीम के नाम है उनको डिसेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट करना है, लेकिन on the basis of their point scored. अब यहाँ पे प्रोग्राम को बनाने से पहले यहाँ पे हम इसका एल्गोरिदम डिस्कस कर लेते हैं जल्दी से। तो वो हमें क्या-क्या काम करना होगा। सबसे पहला काम यहाँ पे डिस्कस करते हैं एल्गोरिदम। तो एल्गोरिदम मतलब यहाँ पे क्या-क्या स्टेप्स हमें बेसिकली करने होंगे उसको देखते हैं। तो सबसे पहला काम तो है दैट हमें इनपुट कराना है। इनपुट कैसे कराएंगे? स्कैनर की हेल्प से इनपुट कराएंगे। अगर तुम्हें स्कैनर की हेल्प से नहीं इनपुट कराना है तो तुम ब्लूजे का डिफॉल्ट इनपुट वाला तरीका होता है, यानी कि जो कंस्ट्रक्टर की हेल्प से इनपुट कराने वाला तरीका होता है, वैसे भी तुम इनपुट करा सकते हो। तो तुम्हारे ऊपर है, तुम स्कैनर क्लास का भी यूज कर सकते हो, तुम डिफॉल्ट वाला मेथड भी यूज कर सकते हो, जो तुमको ईजी लगे। मैं यहाँ पे स्कैनर की हेल्प से इनपुट करा के दिखाऊंगा। Now next है, इनपुट करने के बाद में दो एरे तुम्हें इनपुट करने हैं, इनपुट टू एरेज। कौन कौन से एरेज? एक तुम्हारा बनेगा टीम्स नाम का, because football teams हैं तो नाम तुम कुछ भी ले सकते हो, बट यहाँ पे मैं नाम दूंगा टीम्स। और दूसरा जो हमारा एरे होगा वो होगा उनके पॉइंट्स को सेव करने के लिए। तो जो टीम वाला एरे बनेगा वो स्ट्रिंग टाइप का बनेगा, because इसमें हमें टीम्स के नाम जो है वो सेव करके रखने हैं। और जो पॉइंट्स होंगे वो हमारा इंटीजर टाइप का एरे होगा। क्यों? Because यहाँ पे हमें उनके स्कोर्स को या फिर पॉइंट्स को सेव करना है। ठीक है, नाउ अब इसके बाद सेकंड काम जो हमारा होगा वो होगा इनको सॉर्ट करना। सॉर्टिंग कैसे करनी है? Bubble Sort का यूज करके। सॉर्ट यूजिंग Bubble Sort. अच्छा, सॉर्टिंग में मैंने क्या तरीका बताया, मैंने रूल तुम्हें बताया था that condition जो हमारा रहेगा वो किस वाले एरे के ऊपर रहेगा, जो कंडीशन होगा इफ के अंदर वाला, जहां पे हम चेक करते हैं कि एडजेसेंट एलिमेंट कौन सा छोटा है कि कौन सा बड़ा है, तो वहां पे कंडीशन हमारा बनेगा कौन से वाले एरे पे, वहां पे हमें चेक करना होगा पॉइंट्स वाले एरे के एलिमेंट को कि लेफ्ट वाला एलिमेंट राइट वाले एलिमेंट से बड़ा है कि छोटा है। तो ये कंडीशन हमारा होगा। एंड जो अंदर हम स्वैपिंग करेंगे इफ वाले कंडीशन के अंदर, स्वैपिंग हम करेंगे दोनों की। एक बार हम टीम्स वाले एरे को स्वैप कर लेंगे, मतलब दो एलिमेंट्स को स्वैप कर लेंगे, और इसके अलावा यहाँ पे पॉइंट्स वाले एरे को भी स्वैप कर लेंगे। तो स्वैपिंग जब भी करोगे दोनों की एक साथ करोगे, बस इतना ध्यान रखना। कंडीशन दोगे उस वाले एरे की जिसके बेसिस पे सॉर्टिंग कर रहे हो, और जब स्वैपिंग करोगे तो दोनों एरे की एक साथ स्वैपिंग करोगे, ताकि जैसे मान लो एक नाम है और उसके कुछ पॉइंट्स हैं, तो दोनों चीजें जहां भी जा रही हैं दोनों साथ साथ जाएं, एडजेसेंट एलिमेंट्स एक साथ ही आगे पीछे रहें। यानी कि अगर यहाँ पे सेकंड इंडेक्स वाला एलिमेंट है और उसके पॉइंट्स हैं, तो जहां पे भी वो सॉर्ट होके जाए उसका नाम और पॉइंट्स एक ही सामने रहें, इसलिए हम स्वैपिंग साथ साथ करेंगे। I hope ये चीज समझ पा रहे होगे। Now last में हमें क्या करना होगा, लास्ट में हमें सिर्फ प्रिंट कर देना है या डिस्प्ले कर देना है। तो प्रिंट के लिए वही चीज, लूप चलाएंगे और प्रिंटिंग कर देंगे, सिंपल है। तो ये हमारा एल्गोरिदम यहाँ पे होता है। सबसे पहले इनपुट कराना है, फिर सॉर्टिंग करानी है, फिर प्रिंट कर देना है। तो चलो अभी इसका प्रोग्राम देखते हैं। सो यहाँ पे मैंने ओपन कर लिया है ब्लूजे, और यहाँ पे सबसे पहले मैंने क्लास बना ली है सॉर्ट नाम से, और बस इसी को हम ओपन कर लेते हैं और इसी के अंदर मैंने यहाँ पे ऑलरेडी प्रोग्राम टाइप करके रखा है टाइम को सेव करने के लिए। तो यहाँ पे सबसे पहले तो हमें इनपुट कराना होगा, तो इनपुट कराने के लिए इसीलिए मैंने स्कैनर क्लास का यूज़ किया है और स्कैनर क्लास को सबसे पहले इंपोर्ट करा लिया है। देन उसके बाद यहाँ पे क्लास, तुम सॉर्ट कुछ भी नाम दे सकते हो क्लास का, तो क्लास सॉर्ट मैंने नाम दिया है। देन उसके बाद में यहाँ पे मैंने मेन फंक्शन बना लिया है। एंड ये चीज़ मैंने अपने एक और वीडियो में क्लियर कर दी थी लास्ट वीडियो में, दैट यहाँ पे public static void main string A R G S class tenth में पूरा पूरा लिखना जरूरी नहीं है, तो class 10th में तुम सिर्फ वॉइड मेन लिख के भी काम चला सकते हो। सो आई होप ये चीज़ क्लियर है। नाउ वॉइड मेन फंक्शन के अंदर हमें क्या करना है, सबसे पहले स्कैनर क्लास का यहाँ पे ऑब्जेक्ट बनाना होगा, बना लिया। देन उसके बाद यूजर को एक मैसेज दिया, system dot print L N enter 12 football teams and their points, मतलब कि 12 फुटबॉल टीम्स और उनके पॉइंट्स को यहाँ पे एंटर करो, तो ये हमें करना होगा। देन उसके बाद यहाँ पे मैंने एक वेरिएबल ले लिया है n is equal to twelve, because जब हम कुछ भी यहाँ पे आगे ऑपरेशन करेंगे तो n की जरूरत हमें पड़ेगी, या तो हम हर जगह 12 लिखते या फिर मैंने क्या किया है एक n वेरिएबल में 12 ले लिया है। तो इतना काम हमने किया। देन उसके बाद यहाँ पे जिन एरे में हमें वैल्यूज को इनपुट कराना है हमें उन एरेज को बनाना भी पड़ेगा। तो यहाँ पे मैंने दो एरे बना लिए हैं, एक स्ट्रिंग टाइप का टीम्स नाम से, ये मैंने बताया था टीम्स नाम का एरे बनाया है और इसका साइज कितना है 12, देखो साइज मैंने दे दिया 12 यहाँ पे। फिर उसके बाद I N T points, points नाम का एक दूसरा एरे बनाया है, ये इंटीजर टाइप का है और इसके अंदर उनके हर एक टीम के यहाँ पे पॉइंट्स सेव होंगे। सो आई होप इतना क्लियर है। यहाँ तक हमने एरे को डिक्लेयर कर दिया है। नाउ इसके बाद अगला जो ऑपरेशन हमारा है वो है इनपुट का। यहाँ पे अब हमें इनपुट कराना है वैल्यूज को इनटू दी एरे। यहाँ पे इनपुट हम कैसे कराएंगे चलो देखते हैं। एरे में जब भी हम इनपुट करेंगे, अगर वन डी एरे है तो हमें एक लूप की जरूरत पड़ती है, अगर टू डायमेंशनल एरे होता तो यहाँ पे हमें दो लूप्स की जरूरत पड़ती। अब इसमें कंफ्यूज मत होना कि यहाँ पे दो एरे हैं मतलब कि टू डायमेंशनल है, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे सिंगल डायमेंशनल एरे हैं बट संख्या में दो हैं, दो एरे हमारे पास में है, तो दोनों में ही इनपुट कराना है। कैसे कराएंगे देख लो। यहाँ पे एक लूप चलेगा for I N T I is equal to zero, I less than N, I plus plus. N यहाँ पे 12 है तो 12 टाइम से लूप चलेगा 0 से लेके 11 तक, एंड वहीं पे हम इनपुट करा लेंगे। यहाँ पे teams at I is equal to S C dot next line, because तुम्हारा टीम्स वाला एरे स्ट्रिंग टाइप का है, वहां पे नाम इनपुट होंगे। और उसके बाद में सेकंड तुम्हारा जो स्टेटमेंट है वो है पॉइंट्स आई, यानी कि पॉइंट्स हमें एंटर कराने हैं हर एक टीम के, is equals to S C dot next I N T. अब यहाँ पे तुम लोग एक चीज देख रहे होगे दैट इन दोनों इनपुट स्टेटमेंट्स के बाद में मैंने लिख दिया है S C dot next line. अच्छा ये चीज समझ लो कि जब भी हम कोई स्ट्रिंग इनपुट कराते हैं बाय यूजिंग स्कैनर और उसके जस्ट बाद में हम एक I N T input कराते हैं, तो ऐसे केस में क्या होता है कि इनपुट के बाद में तुम्हारा एक न्यू लाइन कैरेक्टर रह जाता है, तो उसको तुम्हें खर्च करना होता है या उसको तुम्हें स्किप करना होता है। To skip that new line character यहाँ पे तुम्हें S C dot next line स्टेटमेंट एक बार लिखना पड़ेगा। अगर नहीं लिखोगे तो इनपुट के समय दिक्कत आएगी, ठीक है? तो ये अलग से पढ़ाया नहीं जाता है तुम्हें, बट जब यूज करोगे तुम प्रोग्रामिंग को या Java के प्रोग्राम्स बनाओगे तो ये चीज़ समझ पाओगे कि अगर स्ट्रिंग इनपुट और उसके जस्ट बाद आईएनटी इनपुट तुम कर रहे हो तो वहां पे न्यू लाइन कैरेक्टर को स्किप करने के लिए S C dot next line तुम्हें एक यहाँ पे स्किपिंग वाला स्टेटमेंट लिखना होगा। सो I hope ये चीज़ समझ पा रहे होगे। अगर ये चीज़ नहीं समझ में आ रही तो एक बार प्रोग्राम को बना के देखना, एक बार इसके बिना रन करके देखना और एक बार इसके साथ रन करके देखना, तुम्हें फर्क समझ में आ जाएगा। Now input वाला काम हो गया, हमने एरे के अंदर 12 यहाँ पे टीम के नाम और 12 स्कोर्स यानी कि 12 टीम्स के पॉइंट्स एंटर करा लिए। अब इसके बाद में नेक्स्ट हमारा जो टास्क है point number two, that was bubble sort. हमें सॉर्टिंग करनी है अब अपने एरेज की, दोनों एरे की सॉर्टिंग एक साथ करनी है, ध्यान रखना। सबसे ज्यादा पॉइंट्स वाली टीम को सबसे पहले लाना है, फिर उससे कम पॉइंट्स वाली टीम को उसके बाद, एंड इस तरह हमें सॉर्टिंग करनी है। तो सॉर्टिंग करनी है Bubble Sort से। तो Bubble Sort का तरीका क्या होता है, पहला लूप चलता है for I N T I is equal to zero, I less than N, यहाँ पे हो जाता है N minus one and I plus plus, and उसके बाद में सेकंड जो इनर लूप हमारा है वो होता है जे से, and T J is equal to zero, J less than N minus I minus one and J plus plus. ये स्टेटमेंट्स अगर तुम याद कर लेते हो तो ज्यादा अच्छा है। बाकी इसका पूरा कॉन्सेप्ट मैंने अपने Bubble Sort वाले वीडियो में समझाया हुआ है। नाउ इसके बाद अब बात आती है दोनों एरे को एक साथ कैसे सॉर्ट करना है। हमें सॉर्ट करना है टीम्स के नेम्स को, एंड टीम के नेम्स को सॉर्ट करेंगे on the basis of their points. तो यहाँ पे जो इफ का कंडीशन लगता है, कंडीशन में हमें पॉइंट्स के बेसिस पे सॉर्टिंग करनी है, इसीलिए पॉइंट्स का कंडीशन दोगे तो हमें डिसेंडिंग ऑर्डर में करना है। तो डिसेंडिंग ऑर्डर का कंडीशन क्या होता है, A at J is less than A at J plus one. तो वही चीज पॉइंट्स वाले एरे को यहाँ कंडीशन लगाओ, तो यहाँ पे हो जाएगा points at J is less than points at J plus one. Condition दोगे पॉइंट्स वाले एरे का, because points के बेसिस पे ही तुम्हें टोटल सॉर्टिंग करनी है। अब इफ के अंदर जो स्वैपिंग हम कर रहे हैं, स्वैपिंग कहाँ होती है, ये तुम्हारी स्वैपिंग है, this is swapping, यानी कि दाएं बाएं एलिमेंट्स को हम स्वैप कर रहे हैं इस तरह। तो यहाँ पे जो स्वैपिंग करोगे वो दोनों एरेज के लिए करोगे एक साथ। तो यहाँ पे स्वैपिंग देखो क्या हो रही है, सबसे पहले हम टीम्स वाले एरे में स्वैपिंग कर रहे हैं। तो यहाँ पे एक, क्योंकि टीम्स वाली तुम्हें स्ट्रिंग टाइप की एरे है तो एक स्ट्रिंग टाइप का तुम्हें टेम्परेरी वेरिएबल लेना पड़ेगा। फिर उसके बाद स्वैपिंग कैसे करते हैं दो वेरिएबल्स की, टेम्परेरी वेरिएबल्स में जे वाला एलिमेंट डाल दो, जे वाले एलिमेंट में उसके आगे वाला एलिमेंट डाल दो, then उसके बाद आगे वाले एलिमेंट में टेम्प वाला एलिमेंट वापस से डाल दो। तो स्वैपिंग हो गई इस तरह। ये हमने टीम्स वाले एरे को स्वैप कर लिया एडजेसेंट एलिमेंट्स को। यही काम हमें पॉइंट्स वाले एरे में भी करना है। पॉइंट्स वाला एरे हमारा इंटीजर टाइप का है, आईएनटी टाइप का। सो यहाँ पे हमने एक इंटीजर टाइप का टेम्परेरी वेरिएबल बना लिया। फिर उसके बाद में इसमें दे दिया पॉइंट्स एट जे का वैल्यू, पॉइंट्स एट जे में points at J plus one वाला वैल्यू डाल दिया, और फिर points at J plus one में हमने टेम्परेरी वेरिएबल का वैल्यू उठा के डाल दिया। तो ये हमने स्वैपिंग कर ली। स्वैपिंग एक साथ करनी है दोनों ही एरेज की साइमल्टेनियसली। Now इसके बाद सारे यहाँ पे लूप्स को हम क्लोज कर देंगे बाय कर्ली ब्रैकेट्स। बस ये हमारा Bubble Sort कंप्लीट हो गया। यहाँ पे हमने दोनों एरे को एक साथ यहाँ पे सॉर्ट कर लिया। तो एरेज हमारे सॉर्ट हो गए हैं।
नाम के आगे पॉइंट साथ साथ ही स्वैप होंगे और कहीं ना कहीं आमने सामने ही रहेंगे। तो बस लास्ट टास्क हमारा क्या हो जाता है? Printing the name of the teams along with their points तो यहाँ पे ये कैसे करेंगे? देखते हैं। तो यहाँ पे हम एक मैसेज देंगे system out print L N and यहाँ पे सबसे पहले तुम्हें हेडिंग्स देनी पड़ेंगी टीम के नाम और उनके पॉइंट्स तो यहाँ पे ये हो गया टीम्स इसको चाहे तो तुम कैपिटल में पूरा हेडिंग दे सकते हो अच्छा लगेगा देखने में। उसके बाद में बीच में स्लैश टी यहाँ पे तुम्हें दिख रहा होगा, यानी कि एट स्पेसेस बीच में प्रिंट हो जाएँगे। स्लैश टी का मतलब होता है टैब टैब का मतलब आठ स्पेसेस एक के आगे एक प्रिंट हो जाएँगे। फिर उसके आगे यहाँ पे तुम्हें पॉइंट्स ये हेडिंग देनी है। तो टीम्स पॉइंट्स ये हेडिंग हो गई। अब इसके बाद अलग अलग टीम के तुम्हें नाम और उनके पॉइंट्स प्रिंट करने हैं। तो वो करने के लिए एरे को प्रिंट करना होगा। एरे को प्रिंट करने के लिए यहाँ पे लूप की ज़रूरत पड़ेगी। तो आई का यहाँ पे हम लूप लगाते हैं। For I T I is equal to zero I less than N I plus plus तो यहाँ पे N is equal to twelve already मैंने डिक्लेयर कर दिया था स्टार्टिंग में, इसलिए हर जगह मैं एन का यूज़ कर रहा हूँ। फिर उसके बाद इस लूप के अंदर हम क्या करेंगे? प्रिंटिंग कर देंगे। प्रिंटिंग कैसे होगी देखो, यहाँ पे हो जाएगा system out dot print L N teams at I यानी कि जो टीम का नाम है आई इंडेक्स पे, वो प्रिंट हो, साथ में बीच में यहाँ पे टैब यानी कि स्पेसिंग आ जाएगी आठ वाली, फिर उसके बाद में उस टीम के पॉइंट्स जितने भी हैं वो प्रिंट हो। तो इस तरह हम यहाँ पे प्रिंटिंग कर देंगे। तो ये हमारा लास्ट टास्क हो गया प्रिंटिंग का। यहाँ तुम चाहो तो कमेंट दे सकते हो। प्रिंटिंग इस तरह कमेंट्स दिए जाते हैं। डबल स्लैश करके जो काम तुम कर रहे होगे उस जगह पे वो लिख सकते हो। तो ये हमारा कंप्लीट यहाँ पे प्रोग्राम है। सो, कहीं पे भी कोई अगर प्रॉब्लम हो तो यहाँ पे तुम नीचे कमेंट्स में लिख के पूछ लेना। तो चलो अभी अपने प्रोग्राम को हम कंपाइल करते हैं। So compile class no syntax error इसको क्लोज करेंगे। एंड उसके बाद में मैं इसको रन करता हूँ। देखो रन करने का तरीका क्या है? बिकॉज़ यहाँ पे हमने public static void main function नहीं बनाया तो ये डायरेक्टली रन नहीं होगा। यहाँ पे हमें राइट क्लिक करना होगा और ये जो न्यू सॉर्ट है, यहाँ पे तुम्हें दिख रहा होगा न्यू सॉर्ट इस पे हमें क्लिक करना होगा, ये बनाएगा इसका एक नया इंस्टेंस तो नेम ऑफ़ द इंस्टेंस जो भी है ओके कर दो। तो यहाँ पे ये हमारा न्यू इंस्टेंस बन के आ जाता है। फिर इस पे राइट क्लिक करेंगे, अब ये कहेगा कि फ़ंक्शन को रन करो तो वॉइड मेन फ़ंक्शन को सिंपल अपना रन कर लो। रन किया और ये हमारा प्रोग्राम यहाँ पे रन होके आ गया है। तो क्या बोल रहा है? Enter twelve football teams and their points तो 12 टीम्स के नाम और उनके पॉइंट्स हमें एक एक करके इनपुट करने हैं। तो मैं देखो टीम के नाम सिंपल रखूँगा ए बी सी डी करके और उनके डिफरेंट मैं पॉइंट्स यहाँ पे देता जाता हूँ। तो सबसे पहले मैं दूँगा ए टीम का नाम और इसको हम दे देते हैं टेन पॉइंट्स फिर उसके बाद बी टीम का नाम, इसको हम दे देते हैं नाइन पॉइंट्स फिर उसके बाद सी इसको हम दे देते हैं मान लो टू पॉइंट्स फिर उसके बाद डी इसको हम दे देते हैं सिक्स पॉइंट्स ई को हम दे देते हैं मान लो ट्वेल्व पॉइंट्स उसके बाद एफ़ इसको हम दे देते हैं सपोज़ 15 पॉइंट्स फिर उसके बाद जी इसको हम दे देते हैं सपोज़ 20 पॉइंट्स एच एच वाली टीम को हम दे देते हैं मान लेते हैं ज़ीरो पॉइंट्स ज़ीरो नहीं वन पॉइंट दे देते हैं। और उसके बाद आई वाली टीम को हम दे देते हैं यहाँ पे सिक्स पॉइंट्स और जे वाली टीम को हम यहाँ पे दे देते हैं नाइन पॉइंट्स के वाली टीम को हम दे देते हैं यहाँ पे ट्वेंटी वन पॉइंट्स और उसके बाद एल वाली टीम को यहाँ पे हम दे देते हैं फोर पॉइंट्स बस ये हमारे यहाँ पे सारी टीम के नाम एंटर हो गए, ट्वेल्व टीम्स कंप्लीट हो गई, तो यहाँ पे आउटपुट प्रिंट होके आ गया। अब आउटपुट में क्या आया इसको जरा ध्यान से देखो। यहाँ पे ये जैसी टीम्स एंटर हो गई, लास्ट टीम के एंटर होते ही यहाँ पे हमारा डिस्प्ले हो गया है टीम और उनके पॉइंट्स, ये मैंने हेडिंग दिया था। और उसके बाद में देखो इसने प्रोग्राम ने सॉर्टिंग कर दी है, जिस टीम के स्कोर सबसे ज्यादा है उसको सबसे पहले सॉर्ट करके ले आया है, फिर उसके बाद सेकंड नंबर पे जिसके सेकंड नंबर के पॉइंट्स हैं उसको सेकंड टीम का नाम यहाँ पे प्रिंट हो गया है, फिर उसके बाद थर्ड प्लेस पे जिसके पॉइंट्स हैं उसकी यहाँ पे थर्ड प्लेस पे आ गई टीम। तो यहाँ पे सॉर्टिंग हो गई है on the basis of points, और उसके बाद में हमने डिस्प्ले कर दिया था, तो इसीलिए टीम और उनके पॉइंट्स यहाँ पे देख लो सीक्वेंशियली डिस्प्ले हो गए। सो, यहाँ पे इस तरह हमारा प्रोग्राम वर्क कर रहा है एंड जो क्वेश्चन ने हमसे कहा था वही सेम काम पे हो रहा है। हमने टीम के नेम्स को सॉर्ट कर दिया है on the basis of their points. अच्छा, यहाँ पे टीम और पॉइंट्स की जगह स्टूडेंट के नेम और उनके मार्क्स हो सकते थे, कुछ भी हो सकता था, लेकिन यहाँ पे जो हमारा प्रोग्राम है वो हमारा सेम रहता एंड यहाँ पे प्रोग्राम हमें इसी तरह बनाना होता। वॉइड मेन के अंदर जो भी हमारे एरेज थे उनका नाम इनपुट करा लेते, उसके पॉइंट्स या मार्क्स इनपुट करा लेते, फिर उसके बाद में इनपुट के बाद यहाँ पे Bubble Sort या जो भी सॉर्टिंग टेक्निक हमें यूज करनी है वो करते, then उसके बाद लास्ट में हम प्रिंटिंग कर देते और यहाँ पे हमारा प्रोग्राम कंप्लीट हो जाता। सो बस एरे का जब भी क्वेश्चन आएगा जहाँ पे हमें दो एरेज दिए होंगे इनपुट करने के लिए और एक की सॉर्टिंग करनी होगी on the basis of another array या सेकेंड एरे, तो हमें इस एल्गोरिथम का ही यूज करना है। सो I hope इस वीडियो में काफी कुछ सीखने को मिला होगा एंड यकीन मानो इस टाइप के क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, कई बार पूछ भी लिए जाते हैं एग्जाम में। सो, ये क्वेश्चन मुझे एक स्टूडेंट ने ही सेंड किया था, इसीलिए मैंने इसको सॉल्व भी करवाया एंड ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। ऐसे क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जाएगा I hope अभी तुम्हें समझ में आ गया होगा। सो, अगर तुम्हें वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना एंड इस वीडियो को देख के अगर तुम्हें कुछ सीखने को मिला हो तो जरूर से इस चैनल को सब्सक्राइब भी करना, because मैं आगे भी ऐसे और वीडियोस लाता रहूंगा। तो फिलहाल के लिए भी इस वीडियो में इतना ही। अब इसके बाद हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care, see you and bye bye.